Normal लोग और सक्सेसफुल लोगों के बीच में कुछ अंतर होते हैं, वो मैं आपको आज बताऊंगा। पहला है माइंडसेट। Normal लोगों का जो माइंडसेट होता है वो कुछ ही चुनिंदा चीज़ों में लगा रहता है। उन्हें पता है कि भाई मुझे अकाउंटेंट की नौकरी करनी है तो अकाउंटेंट की ही करनी है, उन्हें कुछ नया ट्राई ही नहीं करना। वहीं अगर सक्सेसफुल लोग हैं वो कुछ ना कुछ नया ट्राई करने में लगे रहते हैं, कुछ ना कुछ नई अपॉर्चुनिटी ढूंढने में लगे रहते हैं कि कुछ नया ढूंढूं, कुछ नया करूं और सक्सेसफुल हो जाऊं। वो आगे बढ़ने के लिए कुछ ना कुछ नया ट्राई करते रहते हैं। लेकिन ये लोग जो Normal लोग हैं वो हारने से डरते हैं कि मैं अगर हार जाऊंगा तो मेरी सब कुछ तबाह हो जाएगा। उन्हें पता है दो ही चीज़ें होंगी, या तो फेल होऊंगा या पास होऊंगा। पास हो गया तो सक्सेसफुल, नहीं भी हुआ तो कम से कम मेरे पास एक्सपीरियंस होगा। मैं आपको काफ़ी सारे एग्जाम्पल दे सकता हूँ, Elon Musk, Steve Jobs, Ratan Tata ji, बहुत बड़े बड़े एग्जाम्पल हैं, आप सब जानते हैं। नेक्स्ट चीज़ है कुछ नया सीखने का डर। जहाँ सक्सेसफुल लोग कुछ नया सीखने के लिए दिन रात मेहनत करते हैं, उन्हें पता है कि दुनिया में सबसे ज़्यादा खतरनाक कोई चीज़ है तो वो है दिमाग। आप जितना दिमाग पर इन्वेस्ट करेंगे उतना आप कुछ नया सीखेंगे, कुछ नया करेंगे, आप सक्सेसफुल और ज़्यादा सक्सेसफुल होंगे। वहीं ये Normal लोग उस पैसे को दिमाग पे खर्च ना करके अपनी चमक धमक पे खर्च करते हैं, ड्रेस पे, बाइक पे, गाड़ियों पे और अननेसेसरी चीज़ों पे। अगर आपको अपने दिमाग को शार्प करना है, कुछ नया सीखना है, अगर आप अपने दिमाग को डेवलप करना चाहते हैं तो आज ही घर जाकर टीवी हटा दीजिए घर से और बुक्स उठा लीजिए, बुक्स पढ़िए। अगर आप बुक्स नहीं पढ़ सकते, पढ़ने में दिक्कत है, तो आप यूट्यूब पर आ सकते हैं। यूट्यूब पर आपको बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें, बहुत अच्छा अच्छा कंटेंट मिल जाएगा। ऑडियो बुक्स हैं, काफ़ी सारे ऐप्स हैं आज तो ऑडियो बुक्स के। आज की डेट में भी अगर आप अपने स्किल्स को सुधारना चाहते हैं सुधार सकते हैं, लेकिन आपको अपने माइंडसेट को बदलना होगा, अपने पैसे को सही जगह लगाना होगा। तीसरी चीज़ है, जितना आप सोच सकते हैं उतना आप कर सकते हैं। सफल लोग और ज़्यादा इसलिए सफल होते जाते हैं क्योंकि उन्हें पता है कि मैं जितने ज़्यादा एफर्ट्स लगाऊंगा मैं उतना ज़्यादा अर्न कर सकता हूँ, उतना ज़्यादा सीख सकता हूँ। वही Normal लोग कुछ नया करने की ट्राई ही नहीं करते, वो एफर्ट्स ही नहीं लगाते। अगर आपका एम सिर्फ पच्चीस हज़ार रुपये सैलरी कमाना है तो आप उतने ही एफर्ट्स लगाएंगे। अगर आपका एम एक लाख रुपए कमाना है तो आपको उतने एफर्ट्स लगाने पड़ेंगे, उतना सेक्रीफाइस करना होगा, उतना डेडिकेशन देना होगा। आप कर सकते हैं, आप कुछ मत कीजिए। एक सिंपल सा एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ कि किसी भी एक बंदे को जो आपके सोसाइटी में आसपास इलाके में रह रहा हो, जो अच्छा इनकम कमा रहा हो, एक लाख रुपए, दो लाख रुपए, जो भी आपका गोल है, उससे बातें कीजिए। अगर आपके अंदर जुनून है तो वो आपको सारी चीज़ें बताएगा। उससे पता कीजिए कि उसने क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ देखी, कैसे वो यहाँ तक आया, उसने क्या क्या किया। मैं ये नहीं कह रहा आप उसको कॉपी कर लीजिए, नहीं, उसका जो प्रोसेस है उसको आप कॉपी कर सकते हैं। उसका प्रोसेस और अपने स्किल्स को मिक्स कर दीजिए। जिस दिन ये दोनों एक दिन मिक्स हो जाएंगे ना, आपको सक्सेस होने से कोई नहीं रोक सकता। इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है अरविंद अरोरा सर। हाँ जी, A two motivation. Arvind Arora sir chemistry के टीचर थे ही नहीं, वो इंजीनियरिंग के टीचर थे। उन्होंने यूट्यूब से पहली बार किसी टीचर का लेक्चर उठाया, उसका तरीका देखा, उसका कॉन्सेप्ट उठाया, उनका तरीका बहुत अच्छा था, उसको मिक्स किया और आज देखिए, आज उनको जन जन बच्चा जानता है, इंडिया के यूथ आइकॉन है वो। तो आपको अपने स्किल्स पर, अपने टैलेंट पर भरोसा होना चाहिए। प्रोसेस आपको कोई भी दे सकता है, कॉन्सेप्ट की कमी नहीं है इंडिया के अंदर। जब आप उस प्रोसेस को फॉलो करेंगे करीब एक या दो साल तक, तो आप देखेंगे आपके अंदर धीरे धीरे सक्सेसफुल लोगों की आदतें डेवलप हो रही हैं। लोग कहते हैं कि मेरी उम्र नहीं है, मेरा टाइम निकल गया। टाइम कभी नहीं निकलता। मैं बहुत बड़े बड़े एग्जाम्पल दे सकता हूँ आपको, लेकिन आपको सब पता है। पता सबको होता है, सबको पता होता है कि उसने ये किया, उसने वो किया, लेकिन सबसे बड़ी चीज़ होती है डर, वो हारने का डर, वो कुछ ना करने का डर, वो हिम्मत नहीं जुटा पाते कि हाँ मैं अपनी लाइफ में कुछ कर सकता हूँ। उन्हें अपने आप पे भरोसा नहीं होता। तो अपने आप पे भरोसा कीजिए और लग जाइए, आज ही लग जाइए। प्रोसेस फॉलो कीजिए सफल लोगों का। जितने भी सफल लोग हैं, किसी भी एक सफल आदमी को उठा लीजिए, उसका जो भी वो करते हैं उसको कीजिए, फॉलो कीजिए। मिस्टर सोनू शर्मा कहते हैं कि अगर आप नौ लोगों के साथ रहते हैं जो सक्सेसफुल हैं, तो दसवें सफल आदमी आप होंगे। तो उन लोगों को फॉलो कीजिए, उनके प्रोसेस को फॉलो कीजिए और अपने स्किल्स को मिलाइए। आपको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता, कोई भी नहीं रोक सकता। Very best of luck, thank you so much. जय हिंद, जय भारत।